नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। घटना चक्र के टॉपिक नंबर यहाँ पे नाइन है, जिसमें हम लोग बात करेंगे दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक, क्योंकि यहाँ पे पूरा पूरा साहित्य है जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, एग्जाम में बार बार यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। और यहाँ पे देखेंगे तो लगभग तीस के आसपास एमसीक्यू आपको देखने के लिए मिलेगा, जो विगत किसी न किसी स्टेट पीसीएस या यूपीएससी में पूछा ही गया है और बार बार रिपीटेशन के यहाँ पे चांस बना रहता है। चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे बारी बारी से। किताब उल हिंद की रचना के प्रसिद्ध लेखक का नाम क्या था? उनका देखिए यहाँ पे नाम है उसका यहाँ पे अल बरूनी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा अल बरूनी, क्योंकि अल बरूनी ने ही यहाँ पे किताब उल हिंद की रचना किया हुआ था। अरब से आने वाले यात्रियों में अल बरूनी प्रमुख था। इसका वास्तविक नाम अबू रेहान था। उसकी महत्वपूर्ण जो कृति है याद रखिएगा इसको, तहकीक हिंद अथवा किताब उल हिंद, एक ही नाम है, ठीक है, नाम अलग अलग है, सॉरी एक ही बुक है, यहाँ पे बुक का नाम अलग अलग यहाँ पे दिया हुआ है। इसने तत्कालीन भारतीय सामाजिक सांस्कृतिक व्यवस्था पर विशेष यहाँ पे विवरण दिया। बहुत फेमस नाम है, ध्यान रखिएगा अल बरूनी। और माना जाता है कि अल बरूनी ने जितना खासकर जो ब्राह्मण जो ग्रंथ होता है उसमें जितना ध्यान दिया अल बरूनी ने, वैसा इंटरेस्ट तो आज तक किसी मुस्लिम इतिहासकार ने दिखाया ही नहीं था। अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ था? अमीर खुसरो का जन्म हुआ है यहाँ पे एटा में, ध्यान रखिएगा एटा में। अमीर खुसरो का जो नाम है यहाँ पे देख पा रहे हैं अबुल हसन यामीन खुसरो था। इसका जो जन्म हुआ है ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश में, ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश में बारह सौ तिरसठ में माना जाता है कि मुस्लिम कैलेंडर के अनुसार छः सौ इक्यावन हिजरी में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान कासगंज जिले के पटियाली नामक स्थान पर हुआ था। खुसरो ने स्वयं को तूती हिंद कहा, ध्यान रखिएगा तूती हिंद। इसका जन्म देखिए एनसीईआरटी में दिया हुआ है, थोड़ा बहुत कंट्रोवर्सी भी हो सकता है कि बारह सौ तिरपन के आसपास यहाँ पे माना गया है, ठीक है। और यहाँ पे हरिश्चंद्र वर्मा भाग वन के अनुसार है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कोई समस्या नहीं है, बारह सौ तिरपन यहाँ भी है और यहाँ पे एनसीईआरटी में बारह सौ बावन है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे आयोग चूँकि मान रहा है बारह सौ तिरपन ही मान के चल रहा है, देख पा रहे हैं यहाँ पे। तूतीय हिंद अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? अभी हम लोगों ने देखा हुआ था, ठीक है। तो तूतीय हिंद अमीर खुसरो को जो देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है ना, यहाँ पे देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश के वर्तमान काशीराम जिले का पटियाली नामक स्थान पर हुआ था और उसमें एक और माइक्रो लेवल पे एटा ले गया है यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे तो बहुत आसान हो जाएगा पटियाली में। निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा हुआ है? उसको बोला जाता है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को ही तूतीय हिंद के नाम से जाना गया। अमीर खुसरो ने किसके विषय में अग्रगामी भूमिका यहाँ पे निभाई हुई है? खड़ी बोली, बहुत ध्यान रखिएगा, ठीक है, खड़ी बोली। खुसरो ने विभिन्न भारतीय बोलचाल की भाषाओं को सीखा। विशेषता अगर देखा जाए तो हिंदी जिससे वह सर्वाधिक प्रेम करता था। खुसरो पहला मुसलमान था जिसने भारतीय होने का दावा किया था। वह स्वयं कहता है कि मैं तुर्की, भारतीय और हिंदू बोलता हूँ। उसने खड़ी बोली के विकास में अग्रगामी भूमिका निभाया हुआ था और माना जाता है कि इसने आठ सुल्तानों का कार्यकाल को देखा हुआ था दिल्ली सल्तनत के।
निम्नलिखित में से किसने दिल्ली के सॉरी सात सुल्तानों का शासनकाल देखा था? देखिए थोड़ा सा माइनर मिस्टेक यहाँ पे हो गया, सात नहीं होगा यहाँ पे, सॉरी आठ नहीं होगा बल्कि सात, सात सुल्तानों का कार्यकाल देखा हुआ था। तो इसका नाम है यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे दिया हुआ एक अमीर खुसरो और एक और है यहाँ पे ध्यान रखिएगा निजामुद्दीन औलिया। दोनों को माना जाता है कि इन दोनों ने ही सात या सात से अधिक सुल्तानों का मतलब कार्यकाल देखा था। जैसे अमीर खुसरो को कितने बुक में आठ भी दिया रहता है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं कॉन्शंस ब्रेन में वो चीज़ स्टोर रहता है। तो यहाँ पे देख पा रहे दोनों ही सात या अधिक सुल्तानों का शासनकाल देखा हुआ था। वैसे ऑथेंटिक यहाँ पे सात ही मान के चलिए आप लोग। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नांकित में से किस बादशाह के दरबार से संबंधित था? ये हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन से। अमीर खुसरो अरब में बलबन के सबसे बड़ा जो पुत्र हुआ करता था महमूद की सेवा में रहा। मंगोलों के साथ एक मुकाबले में महमूद बेचारा मारा गया। मंगोलों ने अमीर खुसरो को बंदी बना लिया, किंतु किसी तरह वह जेल से भागने में सफल रहा और बलबन के राज दरबार से संबंध हो गया। अमीर खुसरो, बलबन, कैकुबाद, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक शाह, गयासुद्दीन तुगलक तथा मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतर्गत रहा। अब काउंट करिए यहाँ पे अमीर खुसरो नंबर वन बलबन, बलबन से शुरू होगा, फिर उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा कैकूब, कैकुदाबाद, ठीक है, कैकुबाबाद आप बोल सकते हैं इसको, ठीक है। कैकुदाबाद कोई और नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। बलबन का जो आप इसे नाती के रूप में, पोता के रूप में समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा जलालुद्दीन खिलजी तीसरे नंबर में। उसके बाद जलालुद्दीन खिलजी के बाद यहाँ पे हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी चार, मुबारक शाह पाँच, गयासुद्दीन तुगलक छः और मोहम्मद बिन तुगलक सात हो जाएगा, ठीक है। बारह सौ सॉरी तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के सत्ता संभालने के वर्ष में ही अमीर खुसरो की यहाँ पे मृत्यु हो गई थी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि किसके समय खुसरो की मृत्यु हुई, तो तुगलक के समय मृत्यु हो गई। वह सूफी संत निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो दरबार में रहे, किसके दरबार में रहे? यहाँ पे देखिए अलाउद्दीन खिलजी के, ध्यान रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी के। तो कुतुबुद्दीन ऐबक तो पहले हो जाएगा, इल्तुतमिश ऐबक भी पहले हो जाएगा, सॉरी इल्तुतमिश भी पहले हो जाएगा, बलबन से शुरू हो जाएगा कार्यकाल। और मोहम्मद बिन तुगलक के समय ध्यान रखिएगा यहाँ पे, चूँकि उसकी मृत्यु हो जाएगी, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? उसका नाम है अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक के समय मृत्यु हो जाएगी। शेरशाह सूरी और हुमायूं तो देखिए कब का निकल गया, ठीक है, बहुत आगे जाएगा। शेरशाह सूरी सूर्यवंश में और हुमायूं फिर आपको मुगल में देखने के लिए मिलेगा। अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किसके शासनकाल से संबंधित है? बार बार देखिए वहीं से प्रश्न बन रहा है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी। अमीर खुसरो क्या था? तो इसमें देखिए कवि भी था, संगीतज्ञ था, इतिहासकार भी था, खड़ी बोली के रूप में उसने, ठीक है, जनरेट किया, ठीक है। अमीर खुसरो का कव्वाली भी बहुत फेमस है, चूँकि उस समय सूफियाना जो दौर चल रहा था। तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, ये तीनों। खड़ी बोली हिंदी के प्रवर्तकों में से एक अमीर खुसरो एक कवि, इतिहासकार एवं संगीतज्ञ तीनों ही था, उसे तूतीय हिंद का उपनाम दिया गया।
नेक्स्ट, नई फारसी काव्य शैली सबा के हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे। कौन होगा यहाँ पे? अमीर खुसरो। हिंदी खड़ी बोली का जनक अमीर खुसरो को जाना जाता है। नई फारसी काव्य शैली सबा के हिंदी या हिंदुस्तान शैली का जन्मदाता अमीर खुसरो को जाता है। उसका कहना था, न लफ्ज़ हिंदी वस्त अज फारसी कम, अर्थात हिंदी का फारसी शब्द माने हिंदी का शब्द फारसी से पूरी तरीके से कम नहीं है। निम्न में से किसने खड़ी बोली का जनक माना जाता है? अमीर खुसरो को माना जाता है। हिंदू और फारसी दोनों भाषाओं का विद्वान कौन था? नाम हो जाएगा अमीर खुसरो। अमीर खुसरो हिंदी एवं फारसी दोनों भाषाओं का विद्वान था। जियाउद्दीन सज्जादी के अनुसार फारसी भाषा तथा साहित्य के भारत में विकास तथा इसके कारण दो देशों के मध्य निकट संबंध स्थापित होने का उल्लेख तब तक पूरा नहीं हो पाता जब तक अमीर खुसरो का उल्लेख ना हो। देखिए कितना बड़ा रोल इसको, ठीक है, दिखाया जा रहा है उसका, जो निश्चित रूप से इस अद्भुत घटना का मुख्य पात्र था। अमीर खुसरो स्वयं कहता है, मैं तुर्की, भारतीय और हिंदी बोलता हूँ। निम्नलिखित में से कौन फारसी का प्रथम कवि था जिसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण को चित्रित किया हुआ था? उसका नाम है अमीर खुसरो। फारसी कवि अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। नई फारसी काव्य शैली सबा के हिंदी या हिंदुस्तान शैली के जन्मदाता अमीर खुसरो स्वयं को तूतीय हिंद अथवा हिंदुस्तान का तोता कहता है। अमीर खुसरो की रचना का महत्वपूर्ण तत्व भारतीय पर्यावरण के इर्द गिर्द रचनाओं का आविष्कार था, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारतीय पर्यावरण समझिए, इन्वायरमेंट की बात की जा रही है। निम्न कथनों पर विचार करना है। हिंदू देवी देवताओं तथा मुस्लिम संतों की प्रशंसा में रचित गीतों का संग्रह किताब नौरिस इब्राहिम आदिल शाह सेकेंड द्वारा लिखा गया था। देखिए यहाँ पे इब्राहिम आदिल शाह द्वारा यहाँ पे कह रहा है, लिखा गया है। अब बताइए आपको, ठीक है, थोड़ा आपको समझना है यहाँ पे, ठीक है, तो ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। भारत में कव्वाली से जाने वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप से आरंभ करता यहाँ पे खुसरो थे, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट होता करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। देख पा रहे हैं I S pre 2003 में पूछा गया था। बीजापुर के सुल्तान इब्राहिम आदिल शाह सेकेंड ने हिंदी गीत संग्रह किताब नौरस की यहाँ पे रचना की थी। उसने नौरसपुर की नगर की स्थापना भी किया हुआ था, सब मैंने पढ़ाया हुआ है देखिए, तथा उसने अपनी राजधानी बनाया था। भारत में कव्वाली नामक संगीत शैली के प्रारंभिक रूप में आरंभकर्ता यहाँ पे अमीर खुसरो थे। तबकात नासरी लेखक कौन था? तबकात नासरी का जो लेखक था देखिए मिनहाज उस सिराज, ध्यान रखिएगा मिनहाज उस सिराज, जो सुल्तान नसरुद्दीन को समर्पित किया गया है, अर्थात सिराज के द्वारा मतलब जो लिखा गया तबकात नासरी, इसको तो नसरुद्दीन को समर्पित किया गया है। यह ग्रंथ तेईस अध्यायों में है।
और एच जी रावर्टी बहुत फेमस नाम है, एच जी रावर्टी ने इसका अनुवाद अंग्रेजी में किया हुआ है। इस पुस्तक में मुहम्मद गोरी की भारत विजय का प्रत्यक्ष वर्णन मिलता है। और ज्ञातव्य है कि मिन, मिन्हाज जो है प्रथम इतिहासकार है जिसने यह कहा था कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम की मुद्राएं प्रसारित की और यहाँ पे खुतबा पढ़वाया था। चूँकि कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था, ऐसा माना जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम का कभी खुतबा नहीं पढ़वाया। जो भी खुतबा पढ़वाया अपने मालिक मोहम्मद गोरी का पढ़वाया, अपने नाम से मुद्रा नहीं चलवाया, जो भी मुद्रा चलवाया मोहम्मद गोरी के नाम से करवाया। लेकिन इसने दावा किया हुआ है मिन्हाज सिराज ने, तो ऐसा प्रश्न भी आ सकता है। निम्नलिखित ग्रंथों पर विचार विचार कीजिए और उनको कालानुक्रम अनुसार यहाँ पे व्यवस्थित करना है आपको, ठीक है। तो आंसर तो देख ही लिए होंगे आप। नंबर वन हो जाएगा किताब उल हिंद यहाँ पे हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा पृथ्वीराज रासो, उसके बाद हो जाएगा तबकात नासिरी, उसके बाद हो जाएगा फतवा ए जहाँदारी, ठीक है। तो फतवा ए जहाँदारी पुस्तक का लेखक देखिए जियाउद्दीन बरनी है। पृथ्वी राज रासो के लेखक चंद्रबरदाई है, ध्यान रखिएगा। और किताब उल हिंद की रचना अलबरूनी ने किया हुआ था, ठीक है। तो अलबरूनी देखिए आया था महमूद गजनवी के समय से ही यहाँ पे, तो ध्यान रखना है क्योंकि मोहम्मद गोरी के समकालीन पृथ्वीराज चौहान होंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। तबकात नासिरी मिन्हाज उस सिराज के ग्रंथ है जो उसने सुल्तान नसरुद्दीन को समर्पित किया था। अतः इसका सही कालक्रम होगा किताब उल हिंद, देख पा रहे हैं यहाँ पे अलबरूनी, पृथ्वीराज रासो, चंदबरदाई, इसके बाद हो जाएगा यहाँ पे तबकात नासिरी, मिन्हाजुस सिराज, और उसके बाद हो जाएगा फतवा ए जहांगीरी, ध्यान रखिएगा फतवा ये यहाँ पे जहांगीरी हो जाएगा, ठीक है, जिसका लेखक बरनी है। निम्न भाषाओं में से किस भाषा को दिल्ली सुल्तानों ने संरक्षण प्रदान किया हुआ था? उस भाषा को बोलते हैं हम लोग फारसी। ध्यान रखिएगा गलती से उर्दू और अरबी नहीं लगाना है, फारसी, फारसी ध्यान रखिएगा फारसी। भारत में फारसी साहित्य का विकास मुस्लिम विजेताओं के आगमन से प्रारंभ हुआ। इसे यहाँ एक नवीन रूप प्रदान किया गया। दिल्ली सल्तनत की स्थापना के बाद फारसी को राजभाषा का स्थान प्रदान किया गया। और दिल्ली सल्तनत से लेकर मुगल काल तक देखेंगे तो एक कॉमन लैंग्वेज होगा जो सबसे अधिक यहाँ पे फारसी पे ही बल दिया जाएगा, खासकर मुस्लिमों की राजभाषा के रूप में। अपभ्रंश शब्द का प्रयोग मध्यकालीन संस्कृत ग्रंथों में होता था। अपभ्रंश मतलब एकदम और टाइप का, जैसे एक अपभ्रंश शब्दों का प्रयोग कभी जैन लोग भी किया करते थे, ठीक है, तो समझना है आपको। इसका प्रयोग हुआ था कुछ आधुनिक भारतीय भाषाओं के आरंभिक रूपों को इंगित करने के लिए यहाँ पे किया गया था। करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, लोक प्रयोग में संस्कृत के विभिन्न रूपों को पतंजलि ने अपभ्रंश कहा है। आधुनिक भारतीय भाषाओं को आरंभिक रूपों को इंगित करने के लिए मध्ययुगीन सांस्कृतिक ग्रंथों में अपभ्रंश शब्द का प्रयोग हुआ था। विद्वानों का मत है कि उत्तर भारत की विभिन्न हिंदी बोलियों तथा कश्मीरी, पंजाबी, सिंधी, नेपाली, शौरसेनी तथा मराठी आदि भाषाओं का विकास अपभ्रंश से ही हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर, सूची वन को सूची टू से यहाँ पे सुमेलित करना है। ध्यान रखिएगा, सूची वन को यहाँ पे सूची टू से सुमेलित करना है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा जियाउद्दीन बर्नी ने क्या लिखा हुआ था, तो तारीख फिरोज शाही। उसके बाद बड़ा फेमस नाम है, ध्यान रखिएगा, हसन निजामी। ध्यान रखिएगा हसन यहाँ पे निजामी, इसका हो जाएगा हसन निजामी का ताजुल मासिर। ध्यान रखिएगा ताजुल मासिर। उसके बाद हो जाएगा मिनहाजुस सिराज का, ये हो जाएगा तबकात नासिरी। और लास्ट में बच गया याहिया बिन अहमद। तो याहिया बिन अहमद के द्वारा जो लिखा गया है, देखिए यहाँ पे ये लिखा गया है तारीख है मुबारक शाही। तो देख पा रहे हैं ए का हो जाएगा थ्री और बी का हो जाएगा फोर, ए का थ्री और बी का फोर, ऐसा एक ही ऑप्शन है, देख पा रहे हैं। ठीक है, इसे एक एक शिफ्ट कर लेना है आपको और एक उत्तर हो जाएगा डी। देख पा रहे हैं आप तो देख ही लिए हैं यहाँ पे जियाउद्दीन बर्नी ने फारिस में तारीख फिरोज शाही की रचना की, जिसे ऐतिहासिक दृष्टिकोण के सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। इलियट और डाउनसन ने उसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। ताजुल मासिर को सदरुद्दीन मोहम्मद हसन निजामी ने लिखा हुआ था। वह खुरासान स्थित निशापुर का निवासी था। यह ग्रंथ उसने तुर्की भाषा में लिखा था। इसके अलावा याहिया बिन अहमद ने शासक मतलब सैयद जो शासक था मुबारक शाह के संरक्षण में तारीख मुबारक शाही लिखी, जो सैयद शासकों के इतिहास को जानने का एकमात्र साधन है। मिनहाजुस सिराज ने तबकात नासरी की रचना किया हुआ था। सूची वन को सूची टू से फिर से यहाँ पे सुमेलित करना है और देख पा रहे हैं यहाँ पे कुछ कुछ यहाँ पे रिपीट हो रहा होगा। नंबर वन तो इधर आप देख पा रहे हैं अमीर खुसरो का बड़ा यहाँ पे फेमस हो जाएगा, जैसे कि अमीर खुसरो ने खजाइन उल फुतूह, ध्यान रखिएगा खजाइन उल फतह हो जाएगा। उसके बाद उल्टा देख लीजिए जियाउद्दीन बर्नी ने क्या लिखा हुआ था, फतवा ए जहाँदारी हो जाएगा। उसके बाद हसन निजामी को अभी हम लोगों ने जस्ट देखा हुआ था, हसन निजामी को हो जाएगा ताजुल मासिर। और लास्ट में बन गया यहाँ पे तारीख मुबारक शाही याहिया बिन, ठीक है, अहमद सर हिंदी के द्वारा। तो देख पा रहे हैं ए का हो जाएगा दो और बी का हो जाएगा थ्री, ठीक है, ए का दो और बी का हो जाएगा थ्री, ऐसा एक ही ऑप्शन है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। निम्नलिखित में से तारीख फिरोज शाही के रचनाकार यहाँ पे कौन है? तो देखिए तारीख फिरोज शाही की जो रचना यहाँ पे दो दिया हुआ है, शम्स सिराज अफीफ और जियाउद्दीन बर्नी को भी दिया हुआ। क्यों? तो देखिए यहाँ पे तारीख फिरोज शाही, शम्स सिराज और अफीफ और जियाउद्दीन बर्नी दोनों सल्तनत कालीन इतिहासकारों द्वारा लिखी गई पुस्तकों के यहाँ पे नाम है। इसीलिए देखिए एमपी लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न का उत्तर अपनी प्रारंभिक उत्तर कुंजिका में विकल्प बी को माना हुआ है। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए टेक्निकल दृष्टिकोण से, ठीक है, लॉजिकल दृष्टिकोण से, तो पूरी तरीके से दोनों ऑप्शन सही है।
सूची वन को सूची टू से यहाँ पे सुमेलित करना है, ठीक है। तो नंबर वन यहाँ पे देखिए तारीख है हिंदी, तारीख हिंदी हो जाएगा अल बरूनी के द्वारा, तारीख दिल्ली हो जाएगा देखिए यहाँ पे खुसरो के द्वारा, और रेहला हो जाएगा पता है आपको इब्न बतूता के द्वारा, और तबकात नासिरी हो जाएगा मिनहाजुस सिराज के द्वारा। ए का फोर, ए का थ्री, बी का फोर, ए का थ्री, बी का फोर, ऐसा ऑप्शन एक ही है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। निम्नलिखित कृतियों को उनके लेखकों से सुमेलित करके सही कूटों से आपको उत्तर चुनना है। ध्यान रखिएगा सही उत्तर यहाँ पे चुनने का प्रयास करना है। तो नंबर वन है यहाँ पे हकाई के हिंदी, इसके द्वारा देखिए हकाई के हिंदी ये जो लिखा गया है लेखक है इधर, ठीक है, अब्दुल वाहिद बिलग्रामी के द्वारा। इसके अलावा तजबुल अखलाक, अखलाक इसके लेखक यहाँ पे हो जाएगा इब्न मिस्काबिया। उसके बाद यहाँ पे कुंजुल तिजार, कुंजुल तिजार के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, मैंने कुंजुल तिजार जो लिखा गया है बैलक अल कब्याकी के द्वारा। जवामिउल हिकायत बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड दिया है। लास्ट ऑप्शन यही बच जाएगा सदरुद्दीन मोहम्मद औफी। तो ए का हो जाएगा यहाँ पे थ्री और बी का हो जाएगा वन, ए का थ्री और बी का वन। इसके अलावा देख पा रहे हैं सी का हो जाएगा फोर। तो ऐसा एक ही ऑप्शन है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। निम्न में से किस संगीतवाद को हिंदू मुस्लिम गानवादों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना जाता है? तो यहाँ पे सबसे जो श्रेष्ठ मिश्रण है सितार को, चूँकि संगीत सिंग, सितार संगीतवाद को हिंदू मुस्लिम संगीत गानवादों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है। भारतीय संगीत ने मुस्लिम समाज को संगीत में गहरी रुचि के लिए अभिप्रेरित किया। फलस्वरूप देखेंगे तो सल्तनत काल में अमीर खुसरो जैसे महान संगीतज्ञ हुए। अमीर खुसरो ने ईरानी तंबूरे एवं भारतीय वीणा को मिलाकर सितार का आविष्कार किया। उसने कुछ भारतीय और पर्सियन रागों का सुंदर मिश्रण किया और कुछ नवीन राग शैलियों जैसे कि इमाम, जिल्फ तथा साजगरी आदि को जन्म दिया। संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किसने किया हुआ था? अमीर खुसरो के द्वारा यहाँ पे किया गया था। ध्यान रखिएगा, देखिए पीसीएस पीपीसीएस 2009 में पूछा गया है। अमीर खुसरो का पूरा नाम अब तो समझ ही गए होंगे कितना इंपॉर्टेंट है अमीर खुसरो। अबुल हसन या मुनीद्दीन खुसरो था। अमीर खुसरो अपने समय का एक महान विद्वान और कवि था। वह ऐसा प्रथम लेखक था जिसने हिंदी शब्दों एवं मुहावरों का प्रयोग किया। संगीत यंत्र और तबला एवं सितार का प्रचलन तेरहवीं शताब्दी में अमीर खुसरो के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा राजपूत राजा संगीत पर एक पुस्तक के लेखक के रूप में जाना जाता है? उस राजा का नाम था राणा कुंभा। ध्यान रखिएगा, राणा कुंभा। राणा कुंभा संगीत के साथ साथ साहित्य का एवं कला का भी पोषक था। राणा कुंभा ने महमूद खिलजी पर विजय प्राप्त कर चित्तौड़ में विजय स्तंभ देख पा रहे चौदह सौ चालीस से लेकर चौदह सौ अड़तालीस, वहीं जो महमूद खिलजी के खिलाफ माना जाता है कि किया हुआ था और उसी की विजय के उपलक्ष्य में कीर्ति स्तंभ को बनवाया हुआ था।
उसने संगीत शास्त्र पर संगीत मीमांसा, संगीत राज आदि ग्रंथों का प्रणयन किया। निम्नलिखित में से यहाँ पे युग्म को कह रहा है यहाँ पे कि सुमेलित करना है। चलिए हम लोग प्रयास करते हैं सही युग्म सुमेलित करने का। यहाँ पे देखिए नंबर वन यहाँ पे दिया हुआ पंडित, ठीक है, भाव भट्ट, ध्यान रखिएगा पंडित भाव भट्ट दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए पंडित भाव भट्ट का यहाँ पे दिया हुआ है संगीत, ठीक है, संगीत राज के रूप में इनको जाना जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे संगीत ग्रंथ इनके द्वारा जो किया गया है रागमाला की इनके द्वारा रचना किया गया है, रागमाला की रचना किया गया है। इसके बाद यहाँ पे उस्ताद चांद खान यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे उस्ताद चांद खान यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ठीक है, पंडित जो भावभट्ट का है थोड़ा सा आप देख लीजिए, संगीत राज यहाँ पे नहीं है, पंडित भावभट्ट का यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा रागमाला हो जाएगा, ठीक है, रागमाला, ठीक है। और संगीत राज जो लिखा हुआ था वो लिखा गया था राणा कुंभा के द्वारा, राणा कुंभा के द्वारा। इसके बाद दिया हुआ राग चंद्रिका, राग चंद्रिका को जिसने लिखा हुआ है उनका जो नाम है द्वारका नाथ भट्ट, ध्यान रखिएगा द्वारका नाथ भट्ट, तो ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद देखिए पुंडरिक यहाँ पे विठल, इनके द्वारा रागमाला यहाँ पे लिखा गया है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा कुंभा, कुंभा का देखिए यहाँ पे दिया हुआ है राग कल्प मुद्रम, ध्यान रखिएगा राग कल्प मुद्रम, ठीक है। तो राग कल्प मुद्रम को यहाँ पे जो रचना किया गया था ध्यान रखिएगा, ठीक है, काशीनाथ शास्त्री, काशीनाथ शास्त्री, काशीनाथ शास्त्री, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है देखिए, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी। यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। देखिए पुंडरक विठल ने संगीत ग्रंथ रागमाला की रचना किया हुआ था, बिल्कुल सही है। जबकि संगीत राज नामक ग्रंथ, संगीत ग्रंथ की रचना राणा कुंभा ने, देखिए यहाँ पे संगीत राज की रचना, ठीक है, राणा कुंभा ने किया हुआ था। राग चंद्रिका की रचना द्वारका भट्ट ने किया हुआ था, राग चंद्रिका की रचना द्वारका भट्ट ने किया था, देखिए मैंने लगाया हुआ है। तथा कह रहा है कि राग कल्प मुद्रम की रचना कृष्णानंद ने, राग कल्प मुद्रम की रचना कृष्णानंद, यहाँ पे सॉरी गलत हो गया, कृष्णानंद इसे कर लीजिएगा, कृष्णानंद ने किया था। हालांकि काशी शास्त्री, काशीनाथ शास्त्री अप्पा तुलसी ने भी राग चंद्रिका की रचना की थी। तो मुझे यही आई ध्यान आ रहा था, काशीनाथ शास्त्री अप्पी का नाम मैंने लिख दिया था, दोनों ने किया हुआ था राग कल्प द्रुम का। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संस्मरण लिखे हुए थे उसका नाम है फिरोज शाह तुगलक। ध्यान रखिएगा फिरोज शाह तुगलक नहीं, फुतुहात है फिरोज शाही के नाम से यहाँ पे लिखा हुआ है। इस पुस्तक को लिखने का सुल्तान का मुख्य उद्देश्य यह था कि वह अपने को एक आदर्श मुसलमान शासक सिद्ध करना चाहता था। और फिरोज शाह तुगलक ने देखिए बिल्कुल ही तुष्टिकरण की नीति को अपनाया हुआ था, सारे ही लोगों के हितों की ये बात कर रहा था, जो फाइनली दिल्ली सल्तनत का पतन का सबसे प्रमुख कारण बना।
तो ठीक है फ्रेंड्स, कल बात करेंगे हम लोग दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत लास्ट टॉपिक यहाँ पे दिल्ली सल्तनत का विविध है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा पूरा मिक्स यहाँ पे, ठीक है, क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो शेयर करते रहे। Thanks for watching, जय हिंद।